नमस्ते, टेस्टी खाना बनाना में मैं बनना आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ राजमा, जब दस मिनट के अंदर बन के राजमा हमें मिल जाए, क्या कहने हम ये राजमा बनाएंगे ना कोकर में कोई उबालने उबालने का जंजट नहीं होगा, पूरा टाइम सेव हो जाएगा और डाइरेक्ट आप कोकर में डाल के इसको बनाओगे ना, तड़का दोगे तड़के के साथ, राजमा डालो और कोकर दो जो हम सप्रेट बॉइल करके बनाते है ना, एक्तन एक्जाक्ट वैसा ही टेस्ट आता है और समय भी कम लगता है राजमा चावल किसको नहीं पसंद और राजमा हिल्दी भी होता है शरीर के लिए, चलो हम शुरू करते हैं बनाना यहां पे मैंने रख दिया एक कूकर कूकर में हम डालेंगे मस्टर्ड ओयल, यहां पे मैं तीन बड़ा चम्मच, मैं मस्टर्ड ओयल का इस्तिमाल कर रही हूँ शर्सो के तेल का, आप जो तेल पसंद करते हैं वो आप यूज कर सकते हैं तेल गरम हो गया है इसमें half teaspoon सरसो का दाना डालेंगे, mustard सीड, दो तेज पता है, देड़ इंच का टूड़ा दालेंगे और साथ में हम half teaspoon जीरा डालेंगे तड़का तड़क गया है, अब इसमें हम 130 स्पून जितना हींग डाल देंगे, क्योंकि ये राजमा की सबजी है, हींग जो है पाचन शक्ति में वर्क करेगा, आप जरूर डालना हींग इसमें तड़का रेडी हो गया है बिल्कुल, अब इसमें एक बड़े साइज का बारिक कटा हुआ, मैंने प्याज ले लिया है, ये डाल देंगे प्याज डालने के बाद इसमें एक टी स्पून हम अदरक लेसन का पेस्ट डाल देंगे, साथ में एक उख हो जाएगा अब इसको हमें तक-था कर दालना है चलाते हुए जब तक ये प्याज जो है एक ड़म गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, बढ़िया कलर ना आ जाए, तक तक हमें इसको पकाना है, प्याज में बढ़िया कलर आ गया है, इतना ही हमें भुनना है, अभी इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें मसाला, फ्लेम को एकदम स्लोपे कर दिया है, मसाला सूखा मसाला डाल रहे हैं तो जल जाएगा, one third teaspoon हम इसमें haldi powder डाल देंगे और तीखा आपके ऊपर depend करता है one third teaspoon ही हम लाल मिर्ज का powder डाल रहे हैं और इसमें two teaspoon एकटम फुल भर के मैं धन्या powder डाल दे रही हूँ इसको भी हमें इतम आरोमा आने तक पकाना है एकटम लो फ्लेम पे मसाले से इतम बड़ी आरोमा आने लगा है अच्छे से कूख हो गया है इसमें अब हम दो बड़े साइज का juicy tomato ऐसे roughly chop कर लिया है यह डाल देंगे उपर से हम स्वाधन अचार हम नमक डाल देंगे tomato भी गर जाएगा और नमक भी अच्छे से कूख हो जाएगा बाद में कम जादा होगा तो टेस्ट करके हम फिर से अद्जेस्ट कर सकते हैं मैं फिलाल अंदाज के डाल दे रही हूँ नमक बाद में नहीं डालूंगी flame को अब हम medium high flame पे कर देंगे tomato soft हो जाएगा plus 7 में ही क्योंकि हम राजमा को boil करके नहीं पका रहे हैं मैंने यहां पे भीगा हुआ तीन कब भर के राजमा ले लिया है overnight soak करके रल दिया था अच्छे से फोल गया है और इसको उबाल के बनाते तो अभी हम इस पेज़ पे नहीं डालते लेकिन तो तोड़ा साब मसाले में हम भून देंगे न तो और अच्छा टेस्ट आएगा अब साथ में ही हम न राजमा में आप ऐसे बना सकते हो लेकिन मैं आलू पसंद करती हूं राजमा में एक मेडियम साइज का आलू इस तरह से रफली काटके डाल देंगे एक तो ग्रेवी भी थिक हो जाता है और टेस्ट भी अच्छा लगता पसनली मुझे बहुत पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूं जरूर नहीं है कि आप डालो आप आप स्किप कर सकते हो अगर आप पुना पसंद हो तो हमें कुछ देर तक इसको भून लेना है साथ में इसको मैं चलाते हुए दो मिनट तक भून ली हूं अब इससे जादा हमें भूनने की ज़ौरत नहीं है देखो टमाटो पूरी तरह से गल गया है हम इसमें वन थर्टी स्पून डाल देंगे गरम मसाला, मिक्स कर देंगे, पानी डाल देंगे अब हम, एक कॉप, ये दो कप हो गया, अच्छा कूकर में बहुत जादा पानी नहीं सोखता है, उसी साब से डालना की बहुत जादा पानी पानी एह ना कर देना, जैसा आपको पसंद हो रोटी या पूरी पराठा के साथ खाना है तो थोड़ा सूखा बना लेना, कम पानी डालना अगर में राइस पुलाओ भी इसके साथ खाना है, तो तो ज़गा ज़्यादा पानी डालना ताकि फूड़ी लिक्विड़ी हो पांजिवाधे में और कुछ डालने की जौरत नहीं है, हम लिड लगा लेंगे, अगर मैं आपके पास हरा धनियाओ बारिक काट करके डाल सकते हो, कुकर कार लिड लगाने के बाद, सीटी लगा दिया, इसको हाई फ्लेम पे एक सीटी आने तक पकाएंगे, फिर फ्लेम को मेडियम पे कर देंगे मेडियम फ्लेम पे इसमें 5-6 सीटी लगा दें, टोटल 7 सीटी लगा देंगे तो एकदम बढ़ियाँ कुक हो जाएगा, कुकर एकदम ठंडा हो जाएगा, तब हम इसको ओपन करेंगे, उसके बाद आप से मिलते हैं, कुकर यहाँ पे ठंडा हो गया, इसको मैंने अल्रेड यह ओपन कर लिया है, हम देखते हैं सबजी किस तरह का यह पका हुआ है, यह देखो कितना अच्छा कलर आया है, यह देखो, कितना अच्छे से खुल के यह राजमा पका हुआ है, मैं दिखा रही हूँ, उबालने की कोई जरुरतिस में मैसूस नहीं होगी, आपको इतन के नहीं बनाया है, तो थोड़ा सा पानी इसमें जादा चाहिए, आप हिसाब से डालना, यह देखो, आप इसको राइस से भी खा सकते हो, और रोटी से भी खा सकते हो, पोरी से भी, पराठा से भी, और यह पटेटो चाहे तो आप इसमें तोड़ दो या तो ऐसे ही खाओ, निकाल लेते हैं हम, ले लिया एक बाउल, इसमें हम निकाल लेंगे, यहाँ पे देखो राजमा मैंने सर्फ कर लिया है, एक प्याज का तुकड़ा उपर रख देंगे, पुदीना है पुदीना लगा देते हैं, थोड़ा सुंदर लगने के लिए, यह रहा हमारी राजमा का फाइनल लुक ये देखो सूपर एजी, सूपर टेस्टी कम टाइम में बना करके इंजॉय कर सकते हैं अब तो ये रिस्पी देखने के बाद बार-बार बना कर खाएंगे क्योंकि जो समय बच रहा है रिस्पी कैसी लेगी? कॉमन्ट करके मुझे जरूर बताना मेरे मीडियो को जादा जादा शेयर लाइस और नए होंगे चैनल पर सबस्क्राइब जरूर कर देंगे अब मैं आप लोगों को नेक्स रेसिपी के साथ मिलती हूँ थैंक यू, बाई